देखिए यहां पर सर्सो का तेल रखा हुआ है आज हम सर्सो के तेल में कुछ प्रोसीजर करके एक तेल तैयार करेंगे जो कि ठन के दिन में बॉडी में लगाने से किसी भी तरह का बॉडी पेन या नर्व पेन या किसी भी तरह का पेन नहीं आता है जैसा कि अभी ठन बहुत मेति दाना अध्रक और लसन यह पास आइटम हुने लिए हैं अब यह सर्सो का जो तेल हैं मस्त्रड वाइल इसको हम अच्छी तरह से गरम करेंगे आप जितना भी तेल बनाना चाहते हैं उतना क्वांटिटी ले सकते हैं और यह एक साल भी रखने से खराब नहीं होता है यह देखिए हम इसकी क्वांटिटी ले रहे हैं आप जितना ज़दा लेना चाहते हैं तो आप ज्यादा भी बना सकते हैं आम तोर पर सर्सो के तेल में कुछ इनल आती हैं लेकिन अब यह सब आईटम जब यह प्रोसेजर करते हैं तो इस्की सरसो कीएोफितीटार्य की स्मेल पुरी तरह से चली जाती पर आप जब को बॉडि में लगाते हैं तो बोडी बहुतीज़ती वस्क्राफिंवा कि एट लगती है किसी सॉत्त क्लें नहीं आती हें और हम इसको रेगुलर नहाने के बाद में बॉड़ी में लगाएंगे तो इस बॉड़ी पेन विल्कुल भी नहीं आएगा अभी बहुत जाला शंट पढ़ रही है आम तोर पर लोगों को 40 की एज के बाद में बॉड़ी पहनाने की समस्या रहती है अभी देखिए हमारा तेल जब तक गरम हो रहा है जब तक कि हम अध्रक और लसन को मिक्सी में ग्राइंड करेंगे बाकी जो तीन आइटम है इसको वैसे ही रहने रहेंगे यह अध्रक और लसन को मिक्सी में ग्राइंड करने के लिए डाल रहे हैं इसके बाद यह देखिए य तेल गरम हो चुका है भाप निकल रही है अब हमने इस को बंद कर दिया है और थोड़ा शंडा होने देंगे क्योंकि अभी यह बहुत जादा गरम है पर इसको पूरा गरम होना देना जरूरी है इसके बाद हम इसको थोड़ा शंडा करेंगे आप इसमें राई नेथी दाना अजवें यह तिनोगा हम इसे डालेंगे दिररे-दिश करके आप स्वाइटम इसमें डाल लेंगे यह तेल ठंड के दिन में बौड़ी में बहुती फायदा देता है किसी बीतरे ब्लाइद नर्व पेन आप रेगुलर इस्तमाल करेंगे तो बिल्कुल यो पेन नहीं कुला कर सकते अपनी भॉड्य में यहाद रकल संगसर पेस्ट है वह हमने इसमें डाला है कि यह जो कि गधर है पुली तरह से यह पग जाएगा इस तर्ह खयो आने देए ये पाच्व आइटम जो गरम होते हैं, तो ठर्णी में बहुत ही फायदा देते हैं. सरसो का तेल भी अपने आप में गरम होता है. अब देखे, इस तरह से हम इसको छान लेंगे. और छानने के बाद में, हम इसको एक बाटल में भरके राख सकते हैं. साल भर तक भी यह रखा रहता है तो खराब नहीं होता है डेली नहाने के बाद में हम इसको बॉडी में लगा सकते हैं कुछ भी आपको ज़्यादा मालिश करने की जुदद नहीं है डेली आप एक योग करेंगे तो आपने आप बॉडी पेंज जो है वो नहीं आएगा यह हमारा आइल पूरी थरे से तैयार हो चुका है अब हम क्या करेंगे इसको एक बॉटल में भरके रख लेंगे और जब तक भी आप चाहे इसका इस्तिमाल कर सकते हैं आपने यदि सब्सक्राइब नहीं करा है तो आप चैनल को प्लीज सब्सक्राइब करिए और थेंक्स फर वाचिंग धन्यवाद